नमस्कार विभाईयों बहनों आज का विशे है धर्म और मजहब या संप्रदाइद धर्म क्या है और मजहब क्या है इस पर हम चर्चा करेंगे क्योंकि धर्म और संप्रदाइ या मजहब दोनों एक ही चीज नहीं है दोनों अलग अलग है धर्म एक ही होता है और संप्रदाय या मजहब बहुत सारे होते हैं तो ये क्या हैं मजहब किसे कहते हैं संप्रदाय किसे कहते हैं और धर्म किसे कहते हैं इस पर हम चर्चा करेंगे अर्बी में धर्म को इमान और संप्रदाय को मजहब कहते हैं मजहब या संप्रदाय कार्थ होता है कि एक तरह की पूजा पद्रती एक तरह के नियम कानून को मान कर चलना एक तरह के ग्रंथो कानूशरन करना और एक तरह का पहदाव और या संप्रदाय या मजहब होते हैं जिसे मतवार भी कहते हैं यह मनुस्य द्वारा बनाए गए हैं यह बहुत सारे हैं और ये मनुस्य को जोडते नहीं है, मनुस्य को तोडती है, मनुस्य मनुस्य को विभाजित करते हैं अभी तक देखा जाए, तो संप्रदाय के नाम पर जितनी इस प्रत्वी में हिंसा हुई है अभी तक किसी भी छेत्र में, किसी के भी नाम पर उतनी हिंसा नहीं हुई है जितनी मजहब और संप्रदाय के नाम पर भी है जैसे हिंदू मतवाद है, हिंदू मजहब ये हिंदू संप्रदाय जो भी कहें मुश्लिम समाज है, हिंदू, मुश्लिम, क्रिश्चन, सिक, जहूदी ऐसे बहुत सारे मतवात इस प्रत्वी में हैं और ये सारे मनुस्य के द्वारा बनाए हुए है लेकिन ये धर्म नहीं है इन्हें धर्म कहना बिल्कुल ही युक्ति संगत नहीं है फिर अब जान लेना होगा कि आखिर धर्म क्या है पहली बात तो धर्म एक ही होता है धर्म बहुत सारे नहीं होते हैं मतवात बहुत सारे होते हैं ये सब संप्रदाय, मजहब ये सब बहुत सारे होते है लेकिन धर्म एक ही होता है तो धर्म क्या है गुर्द्यों ने बहुत ही किलियर डिफनीशन दिया है कि धारयति जह सह धर्म अर्थात जो चीज धारन किया जाता है या उसका स्वभाव हर वस्तु का हर जीव का एक अपना स्वभाव होता है एक लक्षण होता है उसी से हम उसके धर्म को पहचानते हैं जैसे दूद को आप देखते हैं दूद का स्वभाव क्या है उसकी धवलता उसकी सफेदी चाहे हिंदूस्तान का दूद हो चाहे पाकिस्तान का दूद हो चाहे अमेरिका का हो सभी जगे का दूद सफेदी होगा तो दूद का धर्म क्या हुआ उसकी धवलता उसकी सफिदी वैसे पानी का धर्म है पानी का सोभावे तरलता किसी भी चीज को भिगो देगा पानी अगर भिगोने का कारे नहीं कर दा है तो उसे पानी नहीं कहेंगे तो पानी का धर्म हुआ भिगोना वैसे ही आग का धर्म है आग का धर्म होता है किसी भी चीज को जला देगा उसमें दहन शक्ती होती है चाहे उसके पास बच्चा जाये, चाहे बुढा जाये कोई भी जाये, कहीं की भी आग हो सब जगे की आग एक ही होती उसका एक ही सुभाव है किसी भी चीज को जला देना आग का धर्म हुआ जलाना वसे हर एक वस्तु का ऐसे सुभाव होता है कोई न कोई उसी के सुभाव से हम उसके धर्म को पहचानते हैं वैसे ही मनुस्य का एक सुभाव है वह क्या है सुख पाना हर मनुस्य सुख पाना चाहता है और कितना सुख पाना चाहता है वो चाहता है कि जितना ज्यादा से ज्यादा सुख हमें मिल जाए जैसे किसी के पास साइकिल है तो चाहता अगर हमें मोटर साइकिल मिल जाएगे तो हम सुखी हो जाएगे जब मोटर साइकिल हो जाती है तो सुचता है गर हमारे पास कार हो जाएगी तो हम सुखी हो जाएंगे जब कार हो जाती है तब सुचता है हमारे पास लगजरियस कार हो जाए प्लेन हो जाए इस तरह से उसकी इच्छाएं जो है बढ़ती रहती है पिर धीरे धीरे देखा जाये तो अगर उसे आप पूरी प्रत्वी का मालिक भी बना देते हैं तब भी वह सुखी नहीं रहता है तब भी कहता है कि अब हम दूसरे ग्रह का मालिक बनेंगे क्यों? क्योंकि मनुष्य का मन असीमित सुख चाहता है और यहां जो जगत है नपातुला है सीमित है और यहां नपातुला सीमित जगत मन से के मन को असीमित सुख नहीं दे सकता है और असीमित सुख अब कहां है? असीमित सुख है परमात्मा में तो अब जाने अंजाने मन से उसी असीमित सुख की तलास में चल रहा है और सुख जहां असीमित हो जाता है अनंध हो जाता है गुर्देव ने कहा है आनंध सुखम अनंतम आनंदम सुख जब अनंध हो जाता है तो उसे कहते हैं आनंध और आनन्द को ही परमात्मा भी कहते हैं तो देखा जाए तो मनुस्य की तलास क्या है आनन्द की तलास है परमात्मा की खोज है वो जाने अंजाने परमात्मा की ओर चलना चाह रहा है उसी की ओर जा रहा है कुछ लोग अज्यानतावस सोचते हैं कि धन कोई कठा करेंगे तो मुझे सुक मिल जाएगा पद कोई कठा करेंगे तो मुझे सुक मिल जाएगा और सारा जीवन इसी में बेतीत कर देते हैं और अन्त में जब उन्हें पता चलता है कि इससे सुक नहीं मिलता है तब उन्हें बहुत पस्तावा होता है तो सुख कहा है अनन्त सुख जिसे आनन्त कहते हैं वो है परमात्मा में तो परमात्मा की ओर चलना ही जाने अंजाने हर मनुसे चल रहा है कोई जानकर चल रहा है कोई अंजाने में चल रहा है लेकिन सभी को अनंद की तलास है, अनंद की ओर सभी लोग चल रहे हैं, अनंद की ओर सभी लोग चल रहे हैं, सभी लोग आनंद की ओर चल रहे हैं, तो आनंद कौन है, परमात्मा है, तो परमात्मा की ओर चलना ही मनुस्य का सुभाव है, मनुस्य का धर्म है, मनुस्य का धर् परमात्मा की ओर चलना अब परमात्मा कहां है एक कहानी हमने सुनी है कि जब परमात्मा ने दुनिया बनाई सब कुछ बन गया अंत में जब मनुष्य को बनाया तो भगवान बड़ी चिंता में पड़ गए और उन्होंने कहा कि देखो यह रोज मनुष्य मेरे दरवाजी खड़ा हो जाएगा हजारों परस्न लेकर के इसे कहां तक मैं उत्तर दूँगा इसलिए उन्होंने एक देवताओं की सभा बुलाई और देवताओं से पूछा कि देखो तुम लोग मुझे कोई छिपने की जगे बता दो जहां मैं छिप जाइए खजल्दी हिले दी अंते सेंपड़ा होंगे वहां पहुँच जाएंगे इससे काम न चलेगा तो एक दिवता ने कहां चान पर ठूप जाएए तो भगवान कान में कहा वो बात भगवान को समझ में आ गए उस देवताने कहा तब आप मनुस्यके अंदर छिप जाइए मनुस्यसिया आपको कभी नहीं दूढ पाएगा तो परमात्मा हमारे अंदर है, खुद की ओर चलना ही, मनुसी का सुभाव है, और परमात्म जब हमारे अंदर है, तो खुद को जानना की मैं कौन हूँ, कौन जन्मा, कौन जी रहा है, कौन मिर्तु में बिदा होगा, इसका उत्तर जानना ही, मनुसी का सुभाव है, मनुसी का धर्म है, धर्म हिंदू मुश्लिम नहीं है, धर्म एक है, धर्म मनुस्य मनुस्य को जोड़ता है, तोड़ता नहीं है, क्योंकि ये अनंत की खोज है, अनंत की योद चलना है, इसलिए मनुस्य नहीं, मनुस्य पसू, पक्षी, पेण, पौधे, ये जोड अनंत का है, किपने भी लोग आएं उस ओर चलते जाएंगे यहां कोई द्वेश नहीं है कोई जगड़ा नहीं है कोई मतभेद नहीं है इसलिए धर्म कहता है कि खुद को जानू कि मैं कौन हूँ तो धर्म क्या हुआ परमात्मा की ओर चलना ही मनुस्य का धर्म है और धर्म एक ही है अब परमात्मा क्यों कैसे चलेंगे उसका तरीका है कि मेडिटेशन मेडिटेशन एक है प्रयास मेडिटेशन है मेंटल एक्सरसाइज उस मेंटल एक्सरसाइज के द्वारा हम देली परमात्मा का चिंतन करते हैं हमारा मन बहिर मुखी है हम उसे अंतर मुखी बनाने का प्रयास करते हैं बार बार मन बाहर भागता है हम उसे अंतर अंदर लाने का प्रयास करते हैं प्रतिहार के द्वारा धीवे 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 इस mental exercise से क्या होगा हमारा मन धीवे धीवे अंतर मुखी शुरू हो जाता है जब अंतर मुखी हो जाता है तब हमें आनंद आने लगता है और हमारी गती परमात्मा क्यों हो जाता है आज के लिए इतना ही नमस्कार